अच्छा बुरा अच्छा बुरा नाम रहता है इस लोक में, धन्य है वो जिसके लिए बैठे हम शोक में। यहाँ श्रद्धांजलि सभा में उपस्थित सभी प्रबुद्ध नागरिकगण, आज इस इलाके के जाने पहचाने राजनीतिक लीडर ही नहीं बल्कि एक सामाजिक व्यक्तित्व श्री सुभाष चौधरी जी को श्रद्धांजलि देने के लिए हम सब यहाँ पर एकत्रित हुए हैं। हमारा पारिवारिक रिश्ता था, उसके साथ साथ दो बार palwal की नगर परिषद में उनके साथ चुना हुआ काउंसलर रहने का अवसर मिला। उन्नीस सौ सत्तासी में हम दोनों एक साथ काउंसलर बने। उसके बाद उन्नीस सौ इक्यानवे में दूसरी बार हम दोनों ही इकट्ठे काउंसलर बने। और जैसा कि आप जब सब जानते हैं कि उनका राजनीतिक रूप से बड़ा आक्रामक लोगों की समस्याओं के प्रति रुख रहा करता था, इसी प्रकार का रुख उनका नगर पालिका के कामों को लेकर रहता था। वो जनता के कामों के लिए हमेशा लड़ाई लड़ते थे, परंतु मेरे साथ व्यक्तिगत तौर पर उनका बहुत ही आत्मिक संबंध था और हमेशा उन्होंने बड़े भाई की तरह साथ दिया। मुझे ध्यान है जब मेरे पिताजी का आकस्मिक देहांत हुआ उन्नीस सौ नब्बे में, हम दोनों पार्षद थे उस समय, तो उन्होंने मेरे को गले लगाते हुए एक बात कही थी कि आपके बड़े भाई के समान हूं मैं, जब कभी भी किसी प्रकार का भी कोई संकट का समय हो मुझे बड़े भाई की तरह आप याद कर लेना। और मुझे याद भी है जब मेरे पे जीवन में बहुत बड़ा संकट आया, जब झूठे मुकदमों में मैं जेल की यात्रा पर गया, तो उस समय सुभाष चौधरी जी जेल में मेरे से मिलने के लिए गए और मेरे से मिलते ही फूट फूट कर रोने लगे। मैं उनसे बोला, बड़े भाई आप मेरे को सांत्वना देने के लिए आए हो या मेरे को यहाँ रुलाने के लिए आए हो? ऐसा हमारा आपस में मधुर संबंध था। और आज जिस हॉल में हम बैठे हैं, ये जो गुर्जर समाज ने ये मिलकर जो ये बनाया है, शत प्रतिशत इसमें जो योगदान है चौधरी सुभाष जी का है। palwal शहर के लिए एक ऐसी बढ़िया माहौल यहाँ पर उन्होंने बना दिया कि इतना बढ़िया भवन यहाँ पर बनाया बनाया बेशक ये गुर्जर समाज ने, परंतु आज सर्व समाज के काम ये आ रहा है। मैं अपनी नम्र आंखों से ऐसे महान व्यक्तित्व को अपनी श्रद्धांजलि अर्पित करता हूँ। ओम शांति शांति शांति।